मुक्तिधाम के पास नगर निगम ने 100 से ज्यादा लोगों को नोटिस भेजकर अपना मकान तोड़ने का आदेश दिया है। नगर निगम के इस आदेश के बाद हरमू मुक्तिधाम के पास बड़ी संख्या में लोगों ने निगम के नोटिस के विरोध में प्रदर्शन किया। तो मकान तोड़े जाने को लेकर लगातार कार्रवाई की जा रही है। Jharkhand हाईकोर्ट के निर्देश के बाद अतिक्रमण हटाओ अभियान पर फिलहाल ब्रेक लग गया है, लेकिन इस बीच जिन लोगों का आशियाना प्रशासन ने तोड़ दिया वो अब मदद की गुहार लगा रहे हैं। उनके हालात का जायजा लिया हमारे संवाददाता आयुष ने।
आज जिला प्रशासन की कार्रवाई है, वहीं दूसरी तरफ जिनके आसानी आशियाना टूटे हैं उनका दर्द। मैं मौजूद हूँ बंधु नगर में। यहाँ दो से तीन दिनों से लगातार कार्रवाई चल रही है। आपको बता दें, ये बंधु नगर का वो इलाका है जहाँ बीते दिनों में जिला प्रशासन ने कईयों के जो है अवैध निर्माण घर जो है अवैध निर्माण बताते हुए तोड़ दिया है। और ये तस्वीर है टूटने के बाद, और यहाँ के कुछ लोग हैं जिनके दर्द मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। आपको बता दूं कि आ, कल से सावन प्रवेश करने रहा है और झमाझम बारिश हो रही है। कल 35 एमएम बारिश हुई थी और इसी बारिश के बीच किसी तरह लोग जो हैं तंबू लगाकर इसी स्थान पर रह रहे हैं। इनके छोटे-छोटे बच्चे हैं, पूरा परिवार है। कई लोग जैसा कि बताए जा रहे हैं कि बीमार पड़ जा रहे हैं। टूटने के बाद अब आप लोग कहाँ जाएंगे?
कहाँ जाएंगे हम लोग, कोई ठो ठिकाना नहीं है। किसी भी तरह से एक एक रुपया जोड़ करके हम लोग एक एक रूम बना करके थे। ठीक है, मानते हैं अतिक्रमण में घर बना है, लेकिन हाई कोर्ट जब निर्देश दिया कि तोड़ना है तो उनको बसाने का भी निर्देश देना चाहिए ना। बाल बच्चा भी बारिश बारिश पूरा हो रहा है, जिसी तरह करके हम लोग एक एक वक्त रोटी जुटा पा रहे हैं, किसी तरह से बना रहे खा रहे, किसी तरह से प्लास्टिक छाड़ करके सब एक जगह बैठल रहते हैं। पूरा बारिश जब होने लगता है, कल पूरा बारिश आया तो सब एक जगह हम लोग बैठल थे, ना सो पा रहे हैं, ना बैठने का है, ना कुछ नहीं, एकदम चिंता में पड़ल और कोई खोज खबर लेने नहीं।
यही बोलना चाहेंगे सर कि हमको अगर नहीं घर देने देगा रहने के लिए तो हम यहाँ से आत्महत्या करेंगे, नहीं तो फिर हमको घर दिया जाए रहने के लिए।
गरीबों के ऊपर बुलडोजर चला रहा है, अमीर के ऊपर नहीं, कुछ भी उसका ऊपर कार्रवाई नहीं है, भेदभाव किया जा रहा है।
दो भेद किया जा रहा है सर, दो भेद किया जा रहा है।
खबरें और भी हैं। मैं आपको बताऊं कि बंधु नगर से मुझे जब सूचना मिली, जब मैं यहाँ पहुंचा, कई लोगों ने यह आग्रह किया कि यहाँ की तस्वीर को दिखाएं कि जिस तरह से उनके घर तोड़े गए हैं, घर तोड़ने के बाद स्थिति क्या है। उनमें से एक महिला भी यहाँ पर है। वो महिला वो है जिनका घर टूटा है और वो उनको पैरालिसिस मारा हुआ है और वो बेड पे ही सोई हुई है। वो जब से उनका घर टूटा है उसके बाद वो उठी नहीं है। ये महिला है, इनकी तबीयत खराब है, ये बोलने नहीं सकती है।
नहीं सर, बात नहीं करने सकती है। इनको हाथ और पैर भी काम नहीं करता है। ये हम लोग बगल मिल करके इनको खाना देते हैं। सब लोग यहाँ पर जितना हम लोग को आठ दस घर टूटा है सब मिल के इनको खाना देते हैं।
और ये तो बोल नहीं पाते हैं, कुछ नहीं करने सकते हैं, इनको दस साल का बच्चा है तो वो भी मतलब कहीं दूसरा जगह रहने के लिए भेजा दिए हैं। इनको पास इतना स्थिति खराब है कि मतलब वो बच्चा के खाना तक के नहीं मतलब दे सकते हैं।
इनके पति हैं। तो इतने हैं कि अगर मैं तस्वीरें दिखाता जाऊं तो ये लगातार आएगा, लेकिन जिस तरह से ये तस्वीरें साफ हो रही हैं कि जिस दिन का घर टूट रहा है वो लगातार सदमे में जा रहे हैं, कोरोना की दोहरी मार है। और जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले मुझे खबर आई कि हाईकोर्ट ने पतराटोली लोग, पतराटोली के ग्रामीणों को जिन्होंने कल विरोध किया था, उन्हें तीन दिन का समय मिला। तो ऐसे में कह सकते हैं कि यहाँ थोड़ी बहुत तो एक सवाल है लोगों के मन के अंदर कि क्या उन्हें भी समय नहीं दिया जा सकता था, और अगर उन्हें समय दिया जाता तो अपना कुछ विकल्प वो जरूर निकाल लेते। अपने सहयोगी मंटू यादव के साथ मैं आयुष चौहान, news11 Bharat.